हेलो बच्चों, नमस्कार। आज का हमारा टॉपिक है work, कार्य। कार्य क्या होता है हम इसके कॉन्सेप्ट के बारे में समझेंगे कि कार्य की क्या विधारणा है। तो सभी बच्चों ने कार्य तो पढ़ा होगा कि किसी भी वस्तु पर बल लगाकर बल की दिशा में विस्थापित करने की प्रक्रिया को हम कार्य कहते हैं। लेकिन इस कार्य को भी ये समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि हम उसको कार्य को करने के लिए बल लगा रहे हैं तो किधर लगाएंगे, किस दिशा में लगाएंगे, बल लगाने की वजह से वस्तु में विस्थापन हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसी तरह की बहुत सारी कंडीशंस होती हैं जो कि किसी कार्य को संपादित करने के लिए आवश्यक होती हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हम अपना लेक्चर आगे की ओर कंटिन्यू करते हैं और स्टार्ट करते हैं what is the concept of work. तो सबसे पहले हम लोग क्या कहते हैं कि when a force acting on a body produces displacement, मतलब जब कभी भी किसी वस्तु पर हमें बल लगाना है तो बल ऐसा होना चाहिए कि उस वस्तु में displacement या विस्थापन को उत्पन्न कर सके, ठीक है, तभी work होगा, अदरवाइज work नहीं होगा। If there is no displacement by application of force on a body, there is no work. Okay, इसी कंटिन्यूएशन में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है कि work कैसी क्वांटिटी है। तो सबसे बड़ी बात है कि ये vector quantity नहीं होती, scalar quantity होती है। मतलब किसी भी कार्य को हमें डिक्टेट करने के लिए केवल परिमाण की आवश्यकता होती है, दिशा की आवश्यकता नहीं होती है। आगे बढ़ते हैं, इसका एसआई यूनिट जो होता है वो जूल होता है। उसके बाद हम क्या बताना चाहते हैं कि जब भी किसी भी बॉडी में force लगाने के बाद उसमें जो विस्थापन है, बॉडी में उत्पन्न विस्थापन force की दिशा में होता है। Means if the displacement of the body is in the direction of force, then what happens? Then the work is done by the force on the body. मतलब जब कभी भी वस्तु में उत्पन्न विस्थापन जिस दिशा में force लगाया गया है उसी दिशा में होगा, तो क्या कहा जाएगा कि वर्क डन force के द्वारा हो रहा है और बॉडी पर हो रहा है। ओके, इसके विपरीत यदि displacement of the body occurs opposite to the direction of force, यानी जिस दिशा में force लगाया जा रहा है displacement उसके अपोजिट हो रहा है, तो क्या होगा? तो कहा जाएगा कि work is done by the body against the force. Okay, मतलब जब कभी भी वस्तु में उत्पन्न विस्थापन force की दिशा के अलोंग होगा तो उस कंडीशन में force काम करेगा बॉडी पर। इसके विपरीत जब कभी भी वस्तु में उत्पन्न विस्थापन force के लगाने की दिशा के विपरीत होगा तो कहा जाएगा कि work जो हो रहा है वो बॉडी के द्वारा हो रहा है और force के अगेंस्ट हो रहा है। ठीक है, अब चलते हैं कि force का मेजरमेंट हम कैसे कर सकते हैं। तो force के मेजरमेंट का सिंपल सा फॉर्मूला होता है कि work is equal to force into displacement along the direction of force. मतलब जो बल लगाया गया है बॉडी पर और बल लगाने की वजह से बॉडी में जो displacement हो रहा है force की दिशा में, उन दोनों का हम मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो उससे जो हमें राशि प्राप्त होगी वो work प्राप्त होगी। ठीक है, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन में कह लें तो W is equal to F into S, F is the force and S is the displacement. यहाँ पर ये जो क्रॉस है ये vector product को नहीं डिनोट कर रहा है, सिंपली हम इसको मल्टीप्लिकेशन के टर्म्स में कह सकते हैं कि this symbol is simply multiplication symbol. Okay, चलिए बच्चों, अब इसी work का जो हमारा फॉर्मूला है W equal to F into S, इसको हम कुछ एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। मान लिया कि किसी समय हमारी एक बॉडी है, बिंदु ए पर है, ठीक है, इस पर एक force एफ जो है इस दिशा में लगाया जाता है, जिसकी वजह से बॉडी हमारी ए से खिसक कर बिंदु ए डैश पे पहुँच जाती है। तो फाइनली ये देखा गया कि इसका displacement यहाँ से यहाँ तक एच displacement है। तो जो हमारा फॉर्मूला जस्ट अभी हमने डिस्कस किया है कि W बराबर एफ इंटू एस, यानी force and displacement along the direction of force. तो हमने देखा कि force इस दिशा में लगा और displacement या विस्थापन वस्तु का भी इस दिशा से इधर ही, यानी फ्रॉम लेफ्ट टू राइट के डायरेक्शन में हुआ है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं W equal to F S, ये इक्वेशन हमारा इस केस में वैलिड है। परंतु कभी-कभी ये देखा गया है बच्चों कि force जो होता है और उसकी वजह से वस्तु में उत्पन्न जो displacement या विस्थापन होता है, उन दोनों की दिशा समान नहीं होती है, दोनों कुछ आपस में किसी एंगल पर लगे होते हैं। तो उस केस में क्या होगा, क्या ये एग्जैक्ट इक्वेशन हमारे लिए वैलिड होगी कि नहीं होगी? हम फिर से आपको ये बताना चाह रहे हैं कि ये क्रॉस जो है मल्टीप्लिकेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, it doesn't represent the dot या scalar product और दी vector product. ओके, इसको हम अभी जस्ट आने वाले सब्सिक्वेंट लाइंस में हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो अब हम क्या डिस्कस करने वाले हैं कि अगर force जो है वो किसी भी बॉडी पर ऑब्लिक लग रहा है या force सीधा लग रहा है तो displacement तिरछा हो रहा है। तो फॉर एग्जांपल हमने कंसीडर कर लिया कि ये हमारी वस्तु थी, बिंदु ए पर है, इस पर force लगाया गया इस दिशा में, मतलब यहाँ से ऊपर की तरफ ले लीजिए या आप इसको पीछे बढ़ा कर देखेंगे तो आपको लगेगा कि नीचे से इस बॉडी के ऊपर ऐसा तिरछा force लगाया जा रहा है, यानी दिशा क्या है, यूँ ऐसे है।
जिसकी वजह से इसमें displacement जो हो गया, मान लिया बिंदु ए से बॉडी खिसक कर आ जाती है ए डैश पॉइंट पर, लेट अस सपोज दैट कि इसका resultant displacement एस हो गया। तो अब क्या होगा, जो अभी हमने यहाँ पे पढ़ रखा था उसमें क्या था कि हमारा फॉर्मूला था कि बल लगाकर बल की दिशा में विस्थापित करना, यानी एफ इंटू एस। तो अब क्या है, अब तो यहाँ पे हमारा देख रहे हैं कि force तो इस दिशा में लग रहा है लेकिन displacement इस दिशा में लग रहा है, दोनों सेम दिशा में तो हुआ नहीं। अब कैसे निकालेंगे हम work, तो अब ये तो गुत्थी उलझ गई। तो इसको सुलझाने के लिए कोई गुत्थी नहीं उलझी है, बहुत ही सिंपल सा चीज़ है। हम लोगों ने पढ़ रखा है vector का वियोजन। जैसे कोई vector ए इधर दिया हुआ है, ठीक है, इसको आपको एक्स और वाई दिशा में हॉरिजॉन्टल और vector कंपोनेंट निकालना है। तो हम क्या करते हैं, इससे हम एक्स दिशा में लंब डालते हैं, इससे हम वाई दिशा में लंब डालते हैं। जहाँ पर लंब का पैर गिरता है, ये vector यहाँ से यहाँ तक एक कंपोनेंट बनेगा। मान लिया कि ये ए एक्स हो गया, ये ए एक्स की वैल्यू, ये जो vector ए है इसके मैग्नीट्यूड ए, अगर ये एंगल थीटा है, ए कॉस थीटा के बराबर होती है। ये vector इसका ये वाला कंपोनेंट ए वाई किसके बराबर होता है, A Y equal to magnitude of vector A sine theta के बराबर होता है। ओके, यानी थीटा से लगा हुआ जो एंगल होगा, जो vector कंपोनेंट होगा ए एक्स या एक्स ए का एक्स कंपोनेंट, वो ए कॉस थीटा के बराबर होगा और Y component A sine theta के बराबर होगा। अब इसी कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पर अप्लाई करते हैं। तो इससे हमने हॉरिजॉन्टली हमने एक लंब डाला, तो यहाँ से यहाँ पे इस पर पैर गिरा, तो यहाँ से यहाँ तक, यानी ये vector यहाँ से यहाँ तक कितना हो जाएगा, ये एफ vector है, तो ये हो गया एफ कॉस थीटा। तो हम देख सकते हैं कि एफ का पूरा भाग तो नहीं, लेकिन उसका कुछ भाग जो कि एफ कॉस थीटा, यानी इसका पूरा भाग नहीं, इसका x component F cos theta वाला भाग जो है, ये वस्तु को ए से ए डैश तक ले जाने में पूरा सहयोग प्रदान करता है। ठीक है, तो एफ कॉस थीटा बल का वो घटक है जो कि विस्थापन की दिशा में है, या ये कह लें कि एफ कॉस थीटा बल जो है इसकी दिशा में विस्थापन एस हुआ है। तो हम work का जो फॉर्मूला लगाएँगे, बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन, तो बल क्या है, एफ कॉस थीटा, और एफ कॉस थीटा की दिशा में विस्थापन कितना है, एस है। तो हम इसी को अप्लाई करेंगे, एफ कॉस थीटा एंड इसकी दिशा में विस्थापन एस। ओके, ठीक है, अभी हम केवल मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, vector नहीं लिया हमने। तो इसको अगर हम लिखना चाहें तो हम ऐसे लिख सकते हैं, एफ एस कॉस थीटा। तो आप देख सकते हैं कि अगर कोई भी दो vector हो, मान लिया कि एफ इधर है और एस vector इधर है, दोनों vector के बीच में अगर एंगल थीटा है तो scalar product में आप जानते हैं कि एफ डॉट एस लिखा जाएगा तो आएगा mod of S mod of S cos theta. Mod का मीन्स क्या है? This is magnitude. Magnitude मतलब परिमाण, ठीक है, परिमाण कहलाता है। यानी ये एफ का मैग्नीट्यूड है, ये एस का मैग्नीट्यूड है, ठीक है, समझ गए बच्चों। तो इसी चीज़ को हम यहाँ अप्लाई करेंगे तो एफ एस कॉस थीटा आपका कहलाएगा। इसके ऊपर vector नहीं लगा है, इसका मतलब कहीं कहीं पे आप मैग्नीट्यूड को ऐसे भी लिख सकते हैं या सिंपली आप एफ एस कॉस थीटा लिखेंगे, vector नहीं लगा है इसका मतलब कि वो vector के मैग्नीट्यूड को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो F S cos theta is nothing but this is F dot S. Therefore we find that कि work डन किसके बराबर होता है, work डन या किया गया कार्य बराबर होता है force applied on the body and displacement produced in the body का स्केलर मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। इसीलिए हमने यहाँ पे कहा था कि ये जो क्रॉस प्रोडक्ट है वो vector product नहीं है। अभी हम स्केलर vector की बात नहीं करते, ये सिंपल मल्टीप्लिकेशन है। लेकिन आगे हमने इसको प्रूफ कर लिया कि ये मल्टीप्लिकेशन एग्जैक्टली होगा क्या, ये dot product होगा। ओके, तो depending on the value of theta W की वैल्यूज डिफरेंट डिफरेंट हो जाएगी। तो अब यहीं से हम निकालते हैं कि concept of positive and negative work, ठीक है। तो concept of positive and negative work क्या होगा, आप यहाँ समझ लीजिए। When theta is equal to zero, पहला कंडीशन है, then work done W is equal to F dot S is equal to F S cos zero. Okay, आप जानते हैं कि कॉस जीरो अगर है तो cos zero is equal to one होगा, तो डब्ल्यू बराबर एफ एस के हो गया, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। Next the other condition is when theta is equal to 90, then W is equal to F dot S is equal to F S cos 90, cos 90 is 0, then W is equal to 0. Okay, आप पिक्चर में देख सकते हैं कि force जो है परपेंडिकुलर नीचे लग रहा है या ऊपर लग रहा है, जो भी है, लेकिन displacement अगर इसका बॉडी का यहाँ से ए और बी पे इस तरह से है, ठीक है, तो इस केस में क्या है, दोनों के बीच का एंगल 90 हो गया, therefore W is equal to 0, force लगेगा, ठीक है। लेकिन इसमें क्या हुआ, displacement भी है, लेकिन work जो होगा आपका जीरो होगा, कोई भी काम नहीं किया जाएगा।
अब थर्ड केस है when theta is equal to 180 degree, तो क्या होगा, W is equal to F dot S is equal to F S cos 180। आप जानते हैं cos 180 degree is minus one, therefore this is minus F S. तो आपने देखा यहाँ पे दिस इज negative work. जो आपका फर्स्ट केस था, फर्स्ट केस में आपका क्या आया था, W equal to F S when theta equal to zero. Theta equal to zero का मतलब क्या था कि when force and displacement are in the same direction. इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि हमने force इधर लगाया लेकिन displacement इसके अगेंस्ट इधर हो रहा है, ठीक है। ये इस टाइप का सिचुएशन अगर है कि displacement ए पॉइंट इधर है, ए डैश इधर है, ये इधर से इधर आ गया, displacement अपोजिट हो गया, तो ये इस है। अब चलिए कुछ हम एग्जाम्पल समझ लें कि एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं। तो अगर हम निगेट positive work का एग्जाम्पल देखें, जो हमारा क्या था, पहला केस था when theta equal to zero का, तो वहाँ पे क्या आया था हमारा, देखिए जब थीटा इक्वल टू जीरो था तो हमने क्या पढ़ रखा था, हमने पढ़ रखा था कि W equal to F S आया था। तो इसका एग्जाम्पल है कि जैसे लॉन होता है, रोलर से लॉन को प्लेन किया जाता है, ठीक है, तो ग्रास जमी होती है, एक रोलर है, रोलर ये आपका ऐसे हैंडल है तिरछी इसकी, और रोलर से ये आगे की तरफ शिफ्ट होता है, ठीक। तो इसका कंपोनेंट कुछ भी हो, F cos theta and so on, displacement आपका इसी दिशा में हो रहा है जिधर आपका force लगाया जा रहा है। तो उस केस में क्या है, आपका जो force होगा, जो वर्क डन होगा, that is the positive work done होगा। When a lawn roller is pulled by the application of force, then the angle between the displacement and the force is acute angle. Okay, आप यहाँ से देखिए, this is acute angle. Then the work done occurs by the force and on the body, और work done is positive. Okay, अब हम negative work की एग्जांपल अगर ले लें तो आप सोचिए कि अगर हम किसी बॉडी को नीचे से ऊपर की तरफ फेंकते हैं, यानी negative work कहाँ पे आया था ये, आप सोचिए एक बॉडी है, इसको हमने नीचे से ऊपर की तरफ फेंकते हैं, तो बॉडी नीचे से ऊपर कैसे जा रही है, अगेंस्ट दी ग्रेविटी जे, यानी ग्रेविटी जी के अपोजिट जा रही है बॉडी।
तो ग्रेविटी नीचे की तरफ काम करती है। अगर इसका मास एम है तो ग्रेविटी है नीचे की तरफ, बॉडी जा रही है ऊपर की तरफ, यानी displacement हो रहा है ऊपर की तरफ और force लग रहा है नीचे की तरफ। अपोजिट हुआ केस, force के अपोजिट displacement जा रहा है, तो इसलिए इस केस में क्या होगा, इस केस में जो work डन होगा वो negative work डन कहलाएगा। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल ले लीजिए कि कोई एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है, वो रफ सरफेस है, इसी के जैसे ये जो सरफेस है ये रफ है, इसी में force लगाया गया, बॉडी को स्लाइड कराया जा रहा है, लेकिन किसी भी तरह से जो मोशन हो रहा है बॉडी में वो अपोजिट हो रहा है। या जब भी किसी रफ सरफेस पे कोई बॉडी मूव करती है तो आप देखते हैं कि कुछ friction की वजह से एक्स्ट्रा force लगाना पड़ रहा है या जो भी, यानी बॉडी का मोशन जो हो रहा है friction force के अपोजिट हो रहा है, होता है। friction force का हमेशा क्या कारण है, अगर मोशन या गति इस दिशा में है तो friction force हमेशा उसके अपोजिट लगता है। ठीक है, this is the friction force. तो इस केस में क्या होता है कि काम जो होता है बॉडी के द्वारा होता है, force पर होता है। ठीक है, तो इस केस में आपका जो force है वो negative force कहलाता है। जीरो work की बात कर लें, इस केस में जो एग्जाम्पल है क्या होगा, तो इस केस में आप देख लीजिए कि आप लोगों ने देखा होगा कि स्टेशन पे कुली आदि जो होते हैं सामान को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक पहुंचाते हैं। तो होता क्या है कि अगर कुली लोड को कैरी कर रहा है अपने हेड पर रखकर, ठीक है, मान लीजिए एक कुली है, इसने अपने हेड पर ये सामान कैरी कर रखा है, ठीक, ये है लोड, ये है लोड, इस लोड को ये कुली जो है कैरी कर रहा है और ये आगे की तरफ चल रहा है। तो क्या है, ये लोड का weight क्या है, परपेंडिकुलर नीचे की तरफ रहेगा, आप समझ रहे हैं, लेकिन व्यक्ति जो है आगे की तरफ बढ़ रहा है। आप अगर इस तरह से देखिए, व्यक्ति इधर से इधर जा रहा है लेकिन लोड जो है एमजी नीचे की तरफ काम कर रहा है। तो force और displacement दोनों 90 डिग्री पर हो रहे हैं, तो काम जो कहलाएगा वो जीरो कहलाएगा। सामान भी शिफ्ट हो गया, लोड भी सर पे लग गया, लेकिन क्या हुआ, displacement और force आपस में 90 होने की वजह से work डन नहीं कहलाएगा। ये होगा कि कुली ने कोई काम ही नहीं किया। तो अगर साइंटिफिकली अगर किसी को पता है तो वो कह देगा बेटा भाई हमारा तो work डन हुआ नहीं, हमने तो पैसा काम करने के लिए बात करी थी लेकिन काम तो हुआ नहीं, तो पैसा क्यों दे। लेकिन दे दिया जाता है क्योंकि displacement तो हुआ, सामान तो पहुंच गया जहाँ पहुंचाना था, ठीक है। तो work डन के लिए पैसा पेमेंट नहीं होता, वहाँ पे displacement के लिए पेमेंट होता है। ओके, इस बात को आप ध्यान रखिएगा।
दूसरा है कि आप सपोज कर लीजिए कि सैटेलाइट्स जो हैं अपने सर्कुलर ऑर्बिट में मूव करते रहते हैं अर्थ के, ठीक, तो उस केस में भी थीटा 90 होता है, क्योंकि आप जानते हैं displacement होगा टेंजेंट के डायरेक्शन में, सर्किल है, आप जानते हैं यहाँ सैटेलाइट्स मूव कर रहे हैं, अगर ये अर्थ है तो सेंट्रीपिटल force जो है इधर लगेगा, लेकिन ये चल कैसे रहा है ऐसे, तो displacement आप देखना चाहेंगे तो इस टेंजेंट स्पर्शिक डायरेक्शन में होगा। आप जानते हैं रेडियस और टेंजेंट के बीच में एंगल 90 होता है। तो इस प्रकार से इस केस में भी work डन जो होगा वो जीरो होगा। इसी प्रकार आप इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाता है तो वहाँ पर भी ऐसा ही होगा कि electron moving in an empty space free of electromagnetic fields does no work as there is no force on it. Okay, क्योंकि उस केस में उसके ऊपर कोई force ही काम नहीं करता है। तो ओके बच्चों, तो ये आपका आज रहा कि force क्या होता है, किस तरह से ऑब्लिक force और displacement के बीच का एंगल होता है, और क्या है concept of negative and positive forces क्या है और उनके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं। तो आशा करते हैं कि आपको work का CONCEPT समझ में आया होगा। ओके बच्चों, थैंक यू वेरी मच। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.